omshanti. चार जनवरी की शुरुआत में आप सबका स्वागत है। सेवा में रहते हुए हम कैसे तपस्वी मूर्त में रहें और कैसे हम कर्मातीत स्थिति को बनाएँ, आज इस चीज़ के बारे में बात होगी। परमात्मा कहते हैं अपने वरदान में, सेवा में रहते कर्मातीत स्थिति का अनुभव करने वाले तपस्वीमूर्त भव। समय कम है और सेवा अभी भी बहुत है। जब कार्य बहुत ज़्यादा होता है और समय कम होता है तो हमें एकाग्रता की बहुत ज़रूरत होती है। इसलिए परमात्मा कहते हैं कि सेवा सेवा बहुत है हमारी, लेकिन समय कम है। सेवा में ही माया के आने की मार्जिन रहती है। जब हम सेवा के मार्ग में उतरते हैं, सेवा में हम कदम उतारते हैं अपने, तब उस समय हमें सोच समझ करके सेवा करनी चाहिए। परमात्मा कहते हैं क्योंकि इसमें ही माया आने का मार्जिन है। सेवा में ही स्वभाव संबंध का विस्तार होता है, आपस में बातचीत होती है, संस्कार दिखे जाते हैं एक दूसरे के, आदतें देखते हैं हम औरों की एक दूसरे की, स्वभाव देखते हैं, इसका विस्तार होता है। आप किसी के कांटेक्ट में आएंगे सेवा के लिए, ऑटोमेटिकली आप अपना हर चीज़ समय से लेकर के, संकल्प से लेकर के, बातचीत, वर्ड्स, हर चीज़ आप वहाँ पे अपने यूज़ करने शुरू करेंगे। तो स्वार्थ भी समाया होता है, परमात्मा कहते हैं स्वार्थ भी समाया होता है। उसमें थोड़ा सा बैलेंस कम हुआ, थोड़ा सा भी बैलेंस कम हुआ तो माया नया नया रूप धारण कर आएगी। इसलिए सेवा और स्वस्थिति के बैलेंस का अभ्यास करो। स्वार्थ होता है कि मुझे चांस मिले, मैं आगे बढ़ूं, मेरा नाम आए, या मेरे को क्यों नहीं दिया, मैं अच्छा कहता हूँ, अच्छा बोलता हूँ या बोलती हूँ। और यहाँ पर अगर स्वार्थ हुआ कि मैंने लोगों को ज्ञान सुनाया, या मेरे से लोग प्रभावित हुए, या मेरे लोग बने, ये सारी चीज़ें जो हैं, अगर ये संकल्प आपके अंदर चलते हैं, पहली बात तो चलते हैं ये पता भी होना चाहिए, क्योंकि हमारे संस्कार ऐसे हो गए हैं कि हमें पता नहीं होता कि हम कब एक्शन में आ जाते हैं, ईर्ष्या के एक्शन में आते हैं, कब हम घृणा के एक्शन में आते हैं, कब नफरत के एक्शन में आते हैं, कब किसी की बुराई करना शुरू कर देते हैं, कब हम पार्टीबाजी करना शुरू कर देते हैं। spirituality में भी पार्टीबाजी करना है तो फिर ना ही उतरो उसमें, है ना। तो परमात्मा कहते हैं कि हम कहीं ना कहीं स्वार्थ से अगर हम उतरते हैं तो हम अपना बैलेंस खो देते हैं, तो माया हमारे अंदर अटैक करती है, हमें पता भी नहीं चलता। लेकिन अगर हमें, हम योग में हैं, परमात्मा से कनेक्टेड हैं, तो कहीं ना कहीं हमें पता चल जाएगा कि हाँ, ये जो संकल्प मेरे अंदर आ रहे हैं, ये क्यों आ रहे हैं मेरे अंदर, ये तो मेरे अंदर उत्तेजना पैदा कर रहे हैं, मेरे अंदर क्रोध पैदा कर रहे हैं। इस चीज़ के लिए योग होना बहुत ज़रूरी है। तभी हमें दोनों का डिफरेंस पता चलेगा कि मेरी स्थिति जो हो रही है वो ऊपर नीचे हो रही है, बैलेंस में आ रही है। बैलेंस कम हुआ तो माया नया नया रूप धारण कर आएगी। इसलिए सेवा और स्वस्थिति के बैलेंस का अभ्यास करो।
मालिक हो, कर्मेंद्रियों रूपी कर्मचारी से सेवा लो। हम मैं आत्मा मालिक, आँखों से, जिस अभी मुख से मैं आत्मा सेवा ले रही हूँ। मन से बस एक बाबा, दूसरा ना कोई। सिर्फ परमात्मा ही मुझे देखें, मुझे किसी और को अपने आप को दिखाने की, इम्प्रेस करने की, या किसी से कुछ इच्छा रखने की, किसी से कुछ मिल जाए मुझे, नहीं, इसकी मुझको ज़रूरत नहीं है। एक बाप दूसरा ना कोई। यह स्मृति इमर्ज हो तब कहेंगे कर्मातीत स्थिति के अनुभवी तपस्वी मूलत। कर्मातीत मतलब कि हम जो कर्म कर रहे हैं उसका अतीत ही ना रहे, उसका मतलब कि कोई छाप ना रह जाए, ये परमात्मा की नज़र में रहे, लेकिन हम कोई फिजिकल छाप छोड़ने की कोशिश ना करें इसमें, तब हम कर्मातीत अवस्था में पहुंच जाते हैं, है ना। एक हाथ से दो, दूसरे हाथ को पता ना चले, जो कहा गया है उसको हम एक प्रकार से कर्मातीत कंप्लीटली नहीं कहेंगे, लेकिन हाँ कर्मातीत की एक परिभाषा है एक छोटी सी। तो हम जो भी कर्म कर रहे हों, हम आत्मा बिल्कुल डिटैच होकर के कर्म करें, उससे हमें कोई भी फिजिकल चीज़ की कोई इच्छा ना हो, सूक्ष्म में ना मान शान की इच्छा ना हो, और फल की इच्छा भी ना रखें। अगर हम, जैसे परमात्मा हमारे पिता हैं, वो किसी फल की इच्छा रखते नहीं हैं, हमें उनके जितना बनने की कोशिश करनी है कि हमें भी कोई फल की इच्छा ना हो। चाहे फिर लोग कैसे भी बिहेव करें, कैसे भी उत्तर दें, कैसे भी हमारे साथ में पेश आए, लेकिन हमें उसका असर ना पड़े, तब जाकर के हम अपने मन के राजा बनेंगे, तब जाके हम राजयोगी बनेंगे। और समझने के लिए इन बातों को गहराई से आप brahmakumaris सेंटर में जाइए। omshanti.